हुआ है फ्रेंड अज हम बनाने जा रहे हैं रोश्च चनादल के लड़ू इस कप से देड़ कप में रोश्च चनादल में रही हो इसको हम फ्लेम आन करके दो मिनट के लिए भूल लेंगे रोश्च कर लेंगे きुआ हम इसको एकशे मिनट के लिए भुनने हैं बस इसको हलका गरम करना है क्योंकि यह नरम रहत है ना इस्तरह से रोष्ट करने से कड़क हो जाएंगे इस लिए अभी रोष्ट हो गय है है दो मिनिट के लिए अभी इसको निकाल लेंगे का इसको सब्सकी रख लेंगे को इसी पैन में जो कप में रिश्टट् रिए थे ना उसी पसे एक कप पॉडर करके लिई हों में इसको आड़ करने के बाल उसी कप से आदह कप पानी आट कर रही हों में मिल्यम प्लेम रखे के छोड़ेंगे अच्छे से मेल्ठ हो गया है इसको चान लेंगे पिए कड़ाई रखे इसमें चान लेंगे चननी से क्यूंकि गुर्द में मित्ती रहती अब इसी तरह से बना सकते हो अभी हाई फ्लम रखके इसको पकाते जाएंगे इसी तरह से तीन से चार मिनट पकाने के वाद इस तरह से हो गया है इसको और दो मिनट पका लेंगे इसको चक करेंगे हमें एक बॉल में थोड़ा पानी लेके इसको बस एकसी दो ड्राप दाल के देखेंगे इसको बॉल बन रहा है नहीं करके अभी बॉल नहीं बन रहा है और 12 मिनट पकाना है देखें इस टेश्च पे far ढलके पानी में दोusan यूठ अब दाल के देखें थंडा होने के बाद यह अच्छे से तूटना है अभी आ गया है यह पाक है इसमें हम रोस्टेट के हुए रोस्टेट शना को एट करने के बाद इसमें एक टी स्पून घिया एट कर देंगे एट करके इदोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्लैम बन कर चुकी हूं ही अभी इसको एक प्लेट में डाल देंगे अच्छा है तो इसकी बर्फी जमा के बर्फी भी कट कर सकते हो और तो शुट शुटे लडू भी बना सक इस तरह के चोटे चोटे आप चाहे तो बड़े भी बना सकते हो वेज कि हमें लिए जब भी बनाएंगे थोड़ा हलका पानी में डीप कर लीजी हाद को जितने भी इसी तरह से सारे हम बना लेंगे इस तरह से देखिए मैं सारी इस तरह से बनाके रक लिए इतने से इसके बॉल्स इसको सेर्फ कर लेंगे बच्चे बहुत शोख से खाएंगे अब भी जरूर बना कि दीजिए बहुत हिल्दी रेसीपी है अगर आपको हमारी रेसीपी पसंद आने पर हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंड करना मत बूलिये अलाह पीस